प्लीज सब्सक्राइब में चानल हानी स्प्यूटी एंड हेल्थ और साइड पर बेल आइकान को आप प्रेस करने से मेरी सार लेटेस्ट वीडियो सब्डेट्स आपको जल्दे से मिल जाती है तो इसके लिए बेल सीम्बल को जेरोर क्लिक कीजिए हाई एबरीबान वेल्कम टो में चानल हानी स्प्यूटी एंड हेल्थ आज आपको बताने वाली हूँ गलोईं तवचा का राज आज मैं आप लोग के साथ शेर करने वाली हूँ आपको पता है जबने इसका स्कीन केतना टाइटनिंग रहता है केतना गलोईं और ब्राइटनिंग रहता है तो इसलिए उसका स्कीन जो है उतना शाइनिंग चमकदार और ब्राइटनिंग दिखता है और आप लोग अबसर करते होंगे कि उनका स्कीन बहुत हेल्दी भी रह इसलिए हेल्दी रहता है कि उलोग गरेलून उसकी वह अपना स्किन के ऊपर इस्तमाल करता है। इसलिए स्किन हेल्दी और ब्राइटनिंग दिखता है। तो आज मैं आपको जैपनेश स्किन वाइटनिंग और लाइटनिंग ट्रीटमेंट का आप लोग के साथ शेर करने वाली हूँ। तो कम्प्लीटली वीडियो को इंटर्जेक देखिए। काफी सारे वियोस मुझे रिक्वस्ट किया है पिम्पूल, एक्नी, और डॉक स्किन के बारे में और कॉरियन स्किन के बारे में। इन सभीके लिए विए इस वीडियो में आप लोग के साथ शेर कर रही हूँ। तो जिरूर्ष इस टिप्स को आप फॉलोग कीजी। इस सी अपना स्किन स्पॉटलेस बनने के साथी साथ जबने सकिन को बना सकती हो, लाइटनिंग और टाइटनिंग बना सकती हूँ। तो चलिए वीडियो को देखते हैं, वीडियो को देखने के पहले आप लोगं को कोई भी requested video हो, तो वीडियो को end में comment कीची, आपके comment पढ़के मैं 2-3 दिन के अंदर आपका requested video बना देती हूं, उस वीडियो के अंदर में आप लोगं का नाम भी mention करती हूं, इसके लिए आप म Clean ball में आप दो चेमच clay mask एड़ करना है, दो चेमच clay mask एड़ करके उसमें rose water एड़ करना है, rose water एड़ करके fine page जैसा mix कर लेना चाहिए, fine page जैसा mix करके इसको चाफ चेहरे के उपर अपले करना है, पहले चेहरे को normal water से neatly wash करके पहुंचने के बाद इस pack को all over face के उपर गले के अंडर एरिया चोड़ के all over face के उपर अपले करना है, क्योंकि इसमें है clay mask यह अपना skin complexion को improve करता है, skin को tightening और brightening करता है, यह clay mask आप यूज करने से इसे skin को पर पोर्स को भी clock down करता है, skin complexion को भी improve करता है, अगर आपका skin के उपर rashes है, fine lens है, aging के वैसे skin dull हो रहा है, इस clay mask को आप अपले करने से skin complexion improve होगा, और pimple acne भी दूर होगे, skin भी tightening, brightening होगा, instantly skin को tightening, brightening करना है, और aging को reduce करना है, skin का aging को reduce करना है, तो इस clay mask को अपले करना है, इसको आप हर रोज भी अपले कर सकते हो, कम से कम हर रोज करने का time नहीं है, आपते में 2-3 बार तो इसको use करना चाह अपले करने के बाद dry होने तक चोड़ कि इसके बाद चेरे को warm water से wash out करना है, ऐसे करने से skin texture improve होगा, और second है, अपना skin को tightening, brightening बनाने का DIY green mask, DIY green mask के लिए clean ball में हमें लेना चाहिए, बैसली powder, इसको कहता है तुलसी powder भी, आप एक clean ball में 2-6 तुलसी का powder अड़ करना चाहिए, क्योंकि तुलसी में anti accidents high amount में रायता है, इससे skin complexion improve होगा, skin tone भी बढ़ता है, इसमें आप बड़े चिमबर तुलसी का powder अड़ कीजिए, इसके बाद इसमें हमें पानी अड़ करके wix करना है, इसमें हमें warm water अड़ करके mix करना चाहिए, अब इस green mask को अच्छा सा mix करना चाहिए, अब इससे अच्छा सा mix हो गया, इसको चेरे के उपर अपले करना है, इस mask को आप clean face के उपर अपले करना है, अपना आमकों के नीचे under area चोड़ के, पूरा face और गले के उपर अपले करना है, इसमें है, तुलसी leaves, तुकि तुलसी leaves में high amount में, तुलसी leaves में high amount में anti accidents रहता है, इसे skin complexion improve होगा, skin भी tightening, brightening होगा, अगर आपके skin के उपर acne है, और acne को भी control करता है, तुलसी और skin को भी cluster clear करता है, तुकि काफे सारों को make up अपले करने से, make up के वज़े से और चेहरा ज्यादा oily होने के वज़े से acne pimple हो जाती है, तो उसको भी remove करता है, और चेहरे के उपर uneven skin को भी दूर करता है, तो आप, एक green mask को हफते में 2-3 बार try कीजिए, एक DIY green mask को, इसे skin soothing और nourishing होगा, और इसका texture, इससे अपले काना है, skin texture भी बहुत softer बन जाता है, अभी next है, और एक most important skincare है, चावल का पानी का नुस्का, अभी हम इसके लिए एक clean ball में आता कप चावल लेना है, आता कप चावल में freshly water add करके चावल को पहले अची तरह दोना चाहिए, दोने के बाद इस चावल को एक आदा गंटे के लिए बिगा के रख लेना है, इसके बाद इस चावल का पानी को हमें use करना चाहिए, चेरे के उपर as a toner की जैसे इस्तमाल करना है, आता गंटे के पाद चावल अच्छा सा बेगने के बाद एक चावल का पानी को एक spray bottle में दाल के use करना है, क्योंकि यह चावल का पानी Japanese का main skin के secret है, यह अपना skin को tightening करता ह और natural skin को toning करता है, DIY mask अपले करने के बाद चावल का पानी को आप हर रोज चेरे के उपर morning और afternoon चेरे के उपर इस्तमाल करना है, क्योंकि Korean Japanese people अपना skin को maintain करने के लिए चावल का पानी को इस्तमाल करता है, क्योंकि चावल का पानी में rich amount of antioxidants रहता है, यह अपना skin complexion को improve करता ह चेरे को कांच जैसा चमकदार और shiny बना देते हैं, अपना skin को shiny और glowing और brightening बनाना है, तो चावल का पानी को as a toner की जैसा कंबल सरी इस्तमाल करना है चेरे के उपर, चावल का पानी को जैसा स्प्रे कीजिए, स्प्रे करके आप 2-3 मिनिट तक चोड़ दीजिए, इसके बाद cotton part से wipe out कर सकते हो, ऐसे करने स्कीन साफ होगा और skin naturally tightening और brightening हो जाएगा, इनिंग सार्ट हुआ न, यह है फ्रेंट्स glowing skin का राच, आप इसको जरूर ट्राइ कीजिए, इससे skin जो है बहुत glowing brightening दीखता है, अगर आप लोगों को इस वीडियो अच्छा लगा न, इस वीडियो को like और share जरूर करें, इस वीडियो को regarding कुछ comment है, comment box में comment कर सकते हो, उसके answer में जरूर दे होगी, फिर मिलती मैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए, बाई बाई प्लीज सब्सक्राइब में चानल, honey's beauty and health और साइड पर बेल आइकान को आप प्रेस करने से, मेरी सारे लेटेस वीडियो सब्डेट्स आपको जल्दे से मिल जाती है, तो इसके लिए, बेल सिम्बल को जरूर क्लिक कीजिए